Hello and welcome to Delhi byte. जैसा कि आप लोगों को पता होगा UGC NET JRF के एग्जाम में टोटल दो पेपर्स के एग्जाम होते हैं, पेपर वन और पेपर टू। पेपर टू वो होता है जिससे आपने मास्टर्स किया होता है और इसी के बेसिस पे UGC NET JRF का फॉर्म फिल किया होता है। पेपर वन सभी के लिए कॉमन होता है, चाहे किसी का पेपर टू कुछ भी हो, और इसमें टोटल दस टॉपिक होते हैं और टोटल फिफ्टी क्वेश्चंस आते हैं टू टू मार्क्स के, इसीलिए टोटल हंड्रेड मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं। तो मैं आप लोगों को पेपर वन के ही प्रीवियस ईयर की सीरीज को कंप्लीट करा रही हूँ। ये है प्रीवियस ईयर जुलाई 2018 का पार्ट टू। इससे पहले पार्ट वन आ चुका है और उसके साथ साथ और भी प्रीवियस ईयर के लेक्चर्स आ चुके हैं, जिसे देखने के लिए आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जा सकते हैं। वहाँ पे UGC NET JRF paper one करके प्लेलिस्ट बना होगा, वहाँ पे ये सारे ही प्रीवियस ईयर के लेक्चर्स आपको सीक्वेंस वाइज मिल जाएंगे। आप एक एक करके इसे देख सकते हैं और इससे पढ़ सकते हैं। तो चलिए हम लोग देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। ये एक रीजनिंग है जिसमें हमें देखना है कि ये किस टाइप का रीजनिंग है, मैथमेटिकल है, साइकोलॉजिकल है, एनालॉजिकल है या डिडक्टिव है। तो देखिए, अभी तक अगर आप लोग प्रीवियस ईयर की सीरीज को फॉलो अप कर रहे होंगे तो आप लोग ये देख रहे होंगे कि एनालॉजिकल रीजनिंग पे हर ईयर में क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिल ही जाता है। तो ये भी एनालॉजिकल रीजनिंग पे ही बेस्ड क्वेश्चन है। एनालॉजिकल पे बेस्ड होने का मतलब क्या हुआ, किसी चीज का कंपैरिजन करना, किसी दो वस्तुओं का, किसी दो ऑब्जेक्ट का कंपैरिजन करना। तो देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, इन द सेम वे. इसका क्या मतलब हुआ, किसी चीज से तुलना हो रही है, इसीलिए क्या हो जाएगा, एनालॉजिकल रीजनिंग। नेक्स्ट, तो देखिए यहाँ पे कुछ प्रेमाइसेस दिए गए हैं और इसके बेसिस पे हमें चेक करना है कि कौन सा कंक्लूजन सही है। तो चलिए हम लोग प्रेमाइसेस के हेल्प से ड्रॉ करते हैं। पहला क्या बोल रहा है कि most of the dancers are physically fit. तो ये है डांसर का सर्कल और बहुत सारे डांसर क्या है, फिजिकली फिट है। ओके, और सेकेंड प्रेमाइस क्या बोल रहा है कि most of the singer are dancer. तो most of the singers are क्या है, डांसर है। कुछ इस टाइप का ये बनेगा पूरा डायग्राम। अब हम लोग चलिए चेक करते हैं कि कौन सा कंक्लूजन सही है। Most of the singers are physically fit. ये देखिए फिजिकली फिट वाला एरिया ये है और ये रहा सिंगर्स का एरिया। क्या बहुत सारे ऐसे सिंगर्स हैं जो कि फिजिकली फिट हैं? नहीं। तो ये स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, रॉन्ग। सेकेंड क्या है, most of the dancers are singer. ये इसी बात को ना दूसरे तरीका से लिखा गया है, तो ये तो करेक्ट होगा ही कि बहुत सारे डांसर्स क्या है, सिंगर है। Now most of the physically fit person are dancer, ये भी सही है कि फिजिकली फिट बहुत सारे हैं जो डांसर हैं।
Most of the physically fit persons are singer. ये वाला और ये वाला दोनों एक ही है, लेकिन दो अलग-अलग तरीके से लिखे गए हैं। यहाँ पे सिंगर्स को फिजिकली फिट कहा जा रहा है और यहाँ पे फिजिकली फिट को सिंगर कहा जा रहा है। तो हमारा करेक्ट वन कौन सा होगा? सिर्फ बी और सी। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट, यहाँ पे पूछा जा रहा है इनमें से कौन सा ऐसा है जो कि प्री सपोजिशन है इंडक्टिव रीजनिंग को लेकर। तो देखिए इंडक्टिव रीजनिंग ना यूनिफॉर्मिटी ऑफ नेचर को फॉलो करता है, तो यहाँ पे यूनिफॉर्मिटी ऑफ नेचर इसका आंसर हो जाएगा। और ये क्वेश्चन भी कई बार आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा कि इंडक्टिव रीजनिंग किससे रिलेटेड है, तो यूनिफॉर्मिटी ऑफ नेचर। नेक्स्ट, यहाँ पे एक स्टेटमेंट दिया हुआ है, domestic animals are hardly ferocious, और ये क्या है? ये गलत है। तो अगर ये गलत है तो इनमें से कौन सा ऐसा होगा जो कि सर्टेनली यानी कि निश्चित है कि वो सही ही होगा। तो देखिए ये स्क्वायर ऑफ ऑपोजिशन पे बेस्ड क्वेश्चन है। स्क्वायर ऑफ ऑपोजिशन कुछ इस तरह का होता है, यहाँ पे ऑल पॉजिटिव में होता है, यहाँ पे ऑल निगेटिव में होता है, यहाँ पे सम पॉजिटिव में होता है और यहाँ पे सम क्या होता है, निगेटिव में होता है। अब हमें ये देखना है कि domestic animals are hardly ferocious, तो इसका दूसरे अगर इजी वे में अगर हम कहना चाहें तो इसका क्या मतलब हो रहा है कि डोमेस्टिक एनिमल्स है ना फेरोसियस ना के बराबर है, यानी कि ये स्टेटमेंट को क्या बता रहा है कि ये गलत है। ओके, ये सम निगेटिव में स्टेटमेंट है। अगर सम निगेटिव गलत होता है ना तो ऑल निगेटिव भी गलत होता है। तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑल एंड सम पॉजिटिव में। तो all domestic animals are ferocious सही है, and most of the domestic animal are ferocious, ये दोनों ही क्या हो जाएगा, करेक्ट। बाकी नो और सम नॉट ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। नेक्स्ट, यहाँ पे हमें देखना है कि इनमें से कौन-कौन से ऐसे स्टेटमेंट हैं जो कि आईसीटी से रिलेटेड है और ट्रू है। तो आईसीटी का फुल फॉर्म होता है इंडियन क्लासिकल टेक्नोलॉजी, ये सही है क्या? एकदम नहीं, ये स्टेटमेंट रॉन्ग है। क्या होता है आईसीटी का full form? Information and communication technology. Second statement क्या है कि ये जो कन्वर्जिंग टेक्नोलॉजीज होती है जो कि आईसीटी में इंक्लूडेड होती है या मर्ज होती है, जैसे कि audio visual, telephone, computer networks, ये सभी क्या है, केबल सिस्टम के थ्रू है, एक ही केबल सिस्टम के थ्रू है। तो देखिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, यानी कि ओनली क्यू, ये स्टेटमेंट करेक्ट है। नेक्स्ट, ये जो न्यू लैपटॉप्स आजकल आ रहे हैं वो क्या होते हैं, वेट में कम होते हैं, बहुत ही छोटे होते हैं और बहुत कम पावर भी यूज करते हैं। प्रीवियस जो लैपटॉप के मॉडल्स है ना उनके तुलना में। तो ये जो मॉडल्स हैं इसमें क्या ऐसा खास या कौन सी ऐसी टेक्नोलॉजी ऐड की गई है जिसके कारण ये फीचर्स आ रहा है? तो solid state hard drive. Next, ये देखिए ईमेल से रिलेटेड क्वेश्चन भी ना कई बार UGC NET के पेपर वन में देखने को मिलता है। तो ये जो क्वेश्चन है क्या है कि स्वामी स्वामी को इनमें से कौन सी चीजें दिखेंगी अगर वो एक मेल को रिसीव करती है तो। यहाँ पे क्या क्या लिखा हुआ है, टू सीसी यानी कि carbon copy and then BCC यानी कि ब्लाइंड कार्बन कॉपी। तो ये किसी को मेल किया जा रहा है, सीसी है और बीसीसी है, तो इनमें से कौन सी चीजें हैं जो वो स्वामी देख पाएगी? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर टू। राम को भेजा गया है वो देख सकती है, या फिर राज से रिलेटेड देख सकती है, और रवि, इन तीनों का वो ईमेल आईडी देख सकती है कि इन सभी को ये चीजें भेजा गया है। आप लोगों ने देखा होगा कि यहाँ पे राम यहाँ पे है और वो राम को देख पा रही है कि चलो ये राम को मेल किया गया है। देन वो राज से रिलेटेड भी देख पा रही है और रवि से रिलेटेड भी देख पा रही है, बट हाँ उसी के जस्ट बगल में एक रामा है, उसके मेल को वो नहीं देख पा रही है। तो यही यहाँ पे क्वेश्चन था खास इसमें कि क्या वो नहीं देख पाएगी, अगर हमें ये पता होगा तो क्या देख पाएगी, वहां तक हम लोग पहुंच ही जाएंगे। नेक्स्ट, यहाँ पे ना कुछ यूनिट्स दिए गए हैं जिससे कि कंप्यूटर में यूज किया जाता है, तो इसे हमें स्मॉल से हाई तक अरेंज करना है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, यानी कि सबसे छोटा क्या होता है, bit, then byte, then KB, then MB, then GB and then TB. Next, यहाँ पे हमें देखना है कि मेमोरी से रिलेटेड कंप्यूटर में जो मेमोरी होती है, volatile, non volatile, RAM, ROM, ये सभी जो है उनसे रिलेटेड है और कौन-कौन से स्टेटमेंट्स ट्रू हैं। तो यहाँ पे स्टेटमेंट क्या है, रोम एक वॉलेटाइल मेमोरी है, ये स्टेटमेंट गलत है क्योंकि रोम क्या है, नॉन वॉलेटाइल मेमोरी होता है। देन रैम एक वॉलेटाइल मेमोरी है, ये एकदम करेक्ट है। Then secondary memory volatile memory होती है, ये भी गलत है। प्राइमरी मेमोरीज जो होती है ना सिर्फ वो होती है वॉलेटाइल। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, option number B, only Q is correct. Next, ये जो फ्लाई एसेस होती हैं जो थर्मल पावर प्लांट से प्रोड्यूस होता है वो बहुत ही इको फ्रेंडली रिसोर्स होता है, किस चीज के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, इन चारों ही चीजों के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। बाकी आप लोग अपने परफॉर्मेंस को बूस्ट कर सकते हैं हमारे वेबसाइट www.delhibytes.in पे विजिट करके, जहां पे UGC NET JRF के प्रीवियस ईयर पेपर और सैंपल पेपर मौजूद है, जिसे सॉल्व करके आप अपने परफॉर्मेंस को बूस्ट कर सकते हैं और अपने आप को एग्जाम रेडी कर सकते हैं। साथ ही साथ आप लोग दिल्ली बाइट की पेड मेंबरशिप भी ले सकते हैं UGC NET JRF paper one के लिए, जिसके रिगार्डिंग वीडियो लेक्चर आपको हमारे प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। वहां पे एक UGC NET JRF paper one करके प्लेलिस्ट बना होगा। इसका जो सबसे पहला वाला वीडियो लेक्चर होगा इसी के रिगार्डिंग होगा कि मेंबरशिप क्या है, क्या इंस्ट्रक्शंस फॉलो करने पड़ेंगे, क्या-क्या चीज़ें आप लोगों को प्रोवाइड की जाएगी और आपकी प्रिपरेशन कैसी कराई जाएगी कि आप लोग एग्जाम के लिए तैयार हो जाएंगे। तो आप यदि Delhi Bytes की पेड मेंबरशिप लेना चाहते हैं पेपर वन के लिए तो इस वीडियो लेक्चर को ज़रूर देख लें। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया हुआ है और कमेंट सेक्शन में भी पिंड है। तो चलिए हम लोग आगे के क्वेश्चंस को देखते हैं। इनमें से कौन सा ऐसा नेचुरल डिजास्टर है? नेचुरल डिजास्टर यानी कि वो नेचर के द्वारा होता है, जिसका कि ना तो बिगनिंग है कुछ अच्छा डेफिनेट और ना ही कोई एंडिंग है। तो ऐसा कौन सा है? Drought. Next assertion reason based question है। एजर्शन क्या कह रहा है कि indoor air pollution is a serious health hazard, जबकि रीजन क्या कह रहा है कि the dispersal of air pollutant is rather limited in indoor environment. तो यहाँ क्या हो जाएगा आंसर? ऑप्शन नंबर ए, कि दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट है और रीजन एजर्शन को सपोर्ट कर रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे हमें क्या करना है? अरेंज करना है घटते क्रम में। घटते क्रम यानी कि डिसेंडिंग ऑर्डर में। जैसे कि ये आर बहुत बड़ा है, इससे जस्ट छोटा आर ये है। आई थिंक इतना आप लोगों को समझ आ गया होगा कि ये घटते क्रम में कुछ इस टाइप का हमें अरेंज करना है। किस चीज को? तो इंडिया का टोटल पावर जनरेशन में किस टाइप के एनर्जी सोर्स का कितना परसेंट यूज होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, सबसे ज्यादा एनर्जी थर्मल पावर प्लांट से आती है, then renewable energy, then large hydro power, then nuclear energy. Next, इनमें से कौन सा ऐसा पॉल्यूशन का सोर्स है जो कि इंडिया के रिवर्स को पॉल्यूटेड रखने में कंट्रीब्यूट करता है? तो ये अनट्रीटेड सैवेज जो होते हैं वो सबसे ज्यादा क्या करते हैं? रिवर्स को पॉल्यूट करते हैं। यहाँ पे देखिए और भी जो ऑप्शंस है ना वो रिवर को पॉल्यूट करने में काम आते हैं, लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन क्या कह रहा है कि मेजर, तो यहीं पे क्वेश्चन में ट्विस्ट हो जाता है कि हमें सभी तो सही है लेकिन सबसे ज्यादा किसका कंट्रीब्यूशन है, कौन जिम्मेदार है इंडिया के रिवर्स को गंदा करने में, तो इन अनट्रीटेड सैवेज। नेक्स्ट, यहाँ पे क्या पूछा जा रहा है कि इंडिया जो है वो लार्जेस्ट हायर एजुकेशन सिस्टम चला रही है, लेकिन किसके बाद, वर्ल्ड में किसके बाद आती है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number A, USA, Australia, China और यूके, इन सभी के बाद इंडिया का एजुकेशन सिस्टम आता है। नेक्स्ट, इसमें हमें बताना है कि जो प्राइम मिनिस्टर रिसर्च फेलोशिप है पीएचडी प्रोग्राम्स के लिए वो किनको प्रोवाइड किया जाएगा, क्या वो स्टूडेंट्स पढ़ रहे होंगे, परस्यू मतलब क्या चीज़ की स्टूडेंट पढ़ाई कर रहे होंगे कि उन्हें प्राइम मिनिस्टर रिसर्च फेलोशिप मिलेगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. Next.
हमें इसमें चूज करना है कि इनमें से कौन-कौन सी ऐसी कमिटीज है जिसके मेंबर कौन होते हैं, लीडर ऑफ अपोजिशन। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number B, A, B and C. Next, इसमें से हमें बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है जो कि जेंडर बजटिंग से रिलेटेड है। तो देखिए ये इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, यानी कि ये एक ऐसा बजट है जिसमें कि इम्पैक्ट पड़ता है गवर्नमेंट के ऊपर कि वो बजट वीमेन के लिए भी थोड़ा बनाए। और दूसरा आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, कि ये एक इनोवेटिव बजट है कह सकते हैं हम लोग। नेक्स्ट, यहाँ पे हमें बताना है कि इनमें से कौन-कौन से ऐसे बैरियर्स हैं, बैरियर्स हैं यानी कि, अ, रुकावट है जो कि सिटीजन सेंट्रिक नहीं हो रहा है एडमिनिस्ट्रेशन इंडिया का। सिटीजन सेंट्रिक मतलब कि सारे ही जो भी, अ, पॉलिसीज आते हैं वो सिटीजन को ध्यान में रखते हुए आते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, यानी कि ए और बी दोनों ही। नेक्स्ट, यहाँ पे हमें बताना है कि इनमें से कौन-कौन से ऐसे स्टेटमेंट है जो कि करेक्ट नहीं है वेन डायग्राम के मेथड से रिलेटेड। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। बाकी के जो स्टेटमेंट्स है ना वो करेक्ट है। वेन डायग्राम से रिलेटेड भी क्वेश्चन एग्जाम में आता है कि वेन डायग्राम के मेथड से रिलेटेड। तो यहाँ पे आप लोग कौन सा करेक्ट नहीं है इस पे फोकस करने से बेटर है कि कौन सा करेक्ट है, इसे आप लोग नोट डाउन भी कर ले अपने कॉपी में। This was all for this video lecture. बाकी आप लोगों को UGC NET JRF से रिलेटेड कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो तो आप लोग मुझसे डायरेक्टली Instagram पे जुड़ सकते हैं। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया हुआ है, या फिर आप लोग सिंपली Instagram पे सर्च कर सकते हैं Delhi Bytes Nupur, मैं वहाँ पे मिल जाऊंगी और आप लोग वहाँ मुझसे जुड़ सकते हैं। और आप लोग Telegram का भी पार्ट हो सकते हैं हमारे Delhi Bytes education Telegram group का, जिसमें कि आपको UGC NET या फिर किसी भी टीचर एजुकेशन से रिलेटेड कोई भी अपडेट हो उससे सबसे पहले अपडेटेड रह सकते हैं इसी Telegram के थ्रू, और इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। साथ ही साथ आगे आने वाले लेक्चर से अपडेटेड रहने के लिए Delhi Bytes को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर ले। And also follow and connect with us for updates and queries through these social media sites. Links are given in the description box. Stay tuned, stay updated, and don't forget to follow your dreams and do comment your views in the comment section. Thank you.